नमस्कार। Gharelu Upchar में आपका स्वागत है। मित्रों, आज हम इस वीडियो में शिवलिंग और बेलपत्र एक जबरदस्त टोटका है। मित्रों, इस दुनिया में धन संपत्ति ही महान है। जिन व्यक्तियों के पास धन की अभाव है, उन व्यक्तियों से पूछा जाए कि धन क्या होता है, दुर्भाग्य क्या होता है, और जो व्यक्तियों के पास धन का अभाव नहीं है वो धनवान है, वह गरीबी को क्या जानते हैं और गरीब उस धनवान का सुख क्या जाने। तो मित्रों, यह दुनिया धन का ही है, रुपया पैसा नहीं तो कुछ भी नहीं, कोई कार्य समय से न होगा। तो मित्रों, आज दुर्भाग्य को दूर भगाने के लिए और उस दुर्भाग्य के जगह पर सौभाग्य की प्राप्ति दिलाने वाला यह शिवलिंग और बेलपत्र है। तो मित्रों, शिवलिंग से सभी लोग परिचित हैं, लेकिन बेलपत्र, तो बेलपत्र वही है जो शिवलिंग पर चढ़ाया जाता है। भगवान शिव का प्रिय जो है बेलपत्र है। तो आइए हम बेलपत्र दिखाता हूँ और आपको वीडियो के माध्यम से भी उसका हम पेड़ दिखा दूंगा। तो मित्रों देखिए, यही जो है ये बेलपत्र है जो कि भगवान शिव पर चढ़ाया जाता है। मैं पत्ता दिखा रहा हूँ, देखिए यही है। तो आगे हम वीडियो के माध्यम से आपको वो पेड़ भी दिखा दूंगा, पत्ता से आप पहचान लीजिए। तो मित्रों चले हम वो पौधा पौधा भी दिखा दूं बेल वृक्ष का।
तो मित्रों, यह रही बेल वृक्ष। तो मित्रों, आपको एक शिवलिंग का तलाश करना होगा, जहाँ लोग शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाते हों, यानी उनकी पूजा पाठ होता हो, और वह शिव मंदिर मशहूर हो। तो आप शिवलिंग के पास जाइए और शिवलिंग पर चढ़े हुए बेलपत्र को एक पता उठा लेना है। अगर शिवलिंग के ऊपर कोई बेलपत्र मिल गया तो उसे उठा लीजिए। अगर ऊपर गिरा हुआ नहीं है तो नीचे जो शिवलिंग से स्पष्ट पता हो उस एक पत्ते को आप उठा लें। और उठाते समय पूरा श्रद्धा विश्वास से कहें कि हम इस बेलपत्र को धन संपत्ति के लिए या और जो भी आपका मनोकामना हो वह कहें। और कहने के बाद पूर्ण श्रद्धा विश्वास से लाएं और लाकर अपने जेब में उस पत्ते को रखें। और जब भी वह पाता बिल्कुल जब सूख जाए तो फिर इसी प्रकार से आप दूसरा बेलपत्र वहाँ से लाकर अपने जेब में रखें। तो मित्रों, यह शिवलिंग से बेलपत्र लाया हुआ यह शक्तिशाली होती है। ये जितने शिवलिंग में शक्तियां हैं वो सब बेलपत्र में समाहित हो जाती हैं और यह दुख और दुर्भाग्य को पूर्ण रूप से दूर भगा देता है और व्यक्ति को धीरे धीरे भाग्य चमकने लगता है, वह व्यक्ति धनवान बनने लगता है और वह व्यक्ति जो कार्य सोचेगा वह उसका फटाफट बनेगा, उसमें कोई विलंब नहीं आएंगे। लेकिन यह कार्य पूरा श्रद्धा विश्वास से करें मित्रों और भरपूर लाभ उठावें। यह बेलपत्र और शिवलिंग का एक टोटका उपाय है। तो आप लोग शिवलिंग के विषय में जानते ही हैं कि भोलेनाथ कितना वरदानी है। तो मित्रों, आप इस टोटका प्रयोग से लाभ को ज़रूर उठावें। तो हम इसी तरह आपको वीडियो देता रहूँगा और आप वीडियो के माध्यम से टोटका प्रयोग से लाभ को उठा सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही और हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।